खबर सीधी से है जहां जिले के रामपूर नैकिन थाना में उस वक्त अफरा तफरी का महौल हो गया जब उन्हें सूचना मिली कि रामपूर नैकिन से 20 किलोमीटर की दूरी पर ग्राम भैस रहा है जहां तेज रफ़तार एक बारातियों से भरी बस पेड़ से जा टकरा गई इसमें 25 लोग घायल हो गया है इनमें से दोकी हालत गंभीर बताई गई है रामपूर के थानप्रवाई निरिक्षक सुधानसु तिवारी ने पुलिस 108 इंबुलेंस वह 100 डायल को मौके पर पहुंचकर सभी आत्रियों को रामपूर नगर समुदाइक स्वास्त केंदर में भी जवा दिया है जहां उनका इलाद चल रहा है अस्पटाल रामपूर नेकिन में पधस्त राजे स्वर्मा नहीं जानकारी दे कर बताया कि भारातियों में लगभा 25 घायल है जिनका रामपूर नैकिन अस्पटाल में चल रहा है वहीं दो व्यक्ती ज्यादा सीरियस होने क वज़े से उन्हें रीवा संजय गांधी अस्पिताल के लिए रेफर कर दिया गया है सेर्वे सुविधायों नैशनल हॉस्पिटल समात रहा रीवा में अब कैंसर का सफल उप्चार और ऑपरेशन की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां मिल रहा है आयश्मान भारत निरामे योजना का लाब आयश्मान जन आरों के योजना के तहट सभी प्रकार के मेड़ी क्लेम की सुविधा उपलब्थ है हमारे यहां लेजर कैंसल, अस्थी रोग, एंडोस्कोपी, लेप्रोस्कोपी एवं प्रसूती रोग का अनुभवी चिकित्सकों के द्वारा उप्चार किया जाता है कैंसर के इलाज एवं ऑपरेशन अबरीवा के नैशनल हस्पिताल में उपलब्ध है नैशनल हॉस्पितल के संचालर डॉक्टर अखिलेज पटेल के द्वारा उपलब्ध करवाई जा रही है सभी सुविधाएं आइसमान से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारें के लिए संपर्ख करे मोबाइल नंबर 9-6-9-1-2-8-8-5-6-0-1-5-5-1 पर हमारा पता है नैशनल हॉस्पितल समानतिराहा रिवा संपर्ख करे 0-7-6-6-2-3-5-9-9-7-4 पर या फिर संपर्ख करे 8-6-0-2-8-8-5-9-9-0 पर यांबंधित6-6-5-9-6-9-9-1-2-9-9-9-9-1-3-6-5-9-9-5-10-9-9-9-9-9-1-10-5-9-9-9-0-1-1-2-9-9-2-9-9--9-10-1-2-5-10-9-1-7-9-9-9-10-1-1-7-2-5-1-1-7-7-7-0-1-5-10-1-9-1-2-2-6-9-8-0-1-0-1-5-6- lawsat-t